जै श्री राम, जै हनुमान दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चेनल सरोज आस्ट्रो में आज हम जानने वाले हैं कि सपने में भालू का पीछे पढ़ना कैसा होता है या सपने में भालू को खाना खिलाना कैसा होता है भालू की सुंगने की क्षमता अन्यस्तन धारियों की तुलना में बहुत ज्यादा होती है वो अपने शिकार के फेरों की गंद सुंगते, सुंगते अपने शिकार तक पहुंच जाता है भालू मरे हुए जीव को खाना पसंद नहीं करता है दोस्तों सपने में आप देखते हैं कि आप किसी सुनसान जंगल से गुजर रहे होते हैं और अचानक से भालू को गंधाती है और वो आपके कदम सुंगते सुंगते आपकी और बढ़ने लगता है आप आगे आगे और भालू पीछे पीछे होता है, तो ये सपना आपके लिए अशुब संकेत देता है, ये सपना इस बात का संकेत देता है, कि आने वाले दिनों में आप किसी बड़ी मुशिबत में फसने वाले हैं, आप जिस मुशिबत में फसोगे उससे आपको कोई बाहर नहीं निकाल पाएगा, आपको उस मुशिबत से खुद ही निकलना पड़ेगा, कोई दूसरा इनसान चाहकर भी आपकी मदद नहीं कर पाएगा, तो इस मुशिबत से खुद ही निपटना होगा, तो और दोस्तों इस सपने के बाद आपको छोटी-छोटी बातों को ध्यान मे रखना होगा, क्योंकि आपको छोटी सी गलती ही मुशिबत में डालेगी ना कि कोई बड़ी गलती, सपने में आप अपने दोस्त के साथ होते हैं और कोई भालू आप दोनों का पीछा करता हुआ दिखाई देता है, तो इसका अर्थ है कि आने वाले दिनों में आपके रिस्त में कोई दरार आ सकती है तो आपको इस सपने के बाद अपनरे रिस्तों को भी संभाल कर रखना होगा अब बात करते हैं सपने में भालू का पीछा करना कैसा होता है आप सपने में देखते हैं कि आप एक भालू का पिछा कर रही हैं तो ये सपना आपके लिए अशुब देता है कि आने वाले दिनों में आप किसी बड़ी मुशिबत में फंसने वाले हैं, इसके विपरीद अगर आप सपने में देखते हैं, कि कोई भालू चुपके चुपके आपका पीछा कर रहा होता है, तो ये सपना आपके लिए एक चेताबनी का काम करता है, जिसके अनुसा किसी भी इनसान पर जरूयत से ज्यादा विश्वास ना करें, अब बात करते हैं, सपने में भालू को खाना खिलाना कैसा होता है, भालू सरवाहारी होता है, ये शाकाहार और मांसाहार दोनों का सेवन करता है, ज्यादतर ये मास मचली और जंगली जीवों का शिकार करके ख इसके अलावा भालू फल भी खाता है। सपने में आप देखते हैं कि आप एक भालू को खाना खिला रहे खोते हैं तो ये सपना आपके लिए अशुब सपना माना जाता है। ये सपना इस बात को बताता है कि आप आने वाले समय में मुशिप्तों को बुलाने वाले हैं, कहने का अर्थ है कि आप जानबूच कर ऐसी गलती करोगे जिसके कारण आपको बहुत बड़ा नुकसान होगा. दोस्तों आज की हमारी विडियो आपको कैसी लगी? हमें कमेंट करके बताए. अगर आपको हमारी विडियो अच्छी लगी, तो इस विडियो को लाइक करें और हमारे चैनल सरोज आश्ट्रो को सब्सक्राइब करें. तो दोस्तों मिलते हैं अगली विडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जै श्री राम, जै हनुमार